नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों अगर आज की यहाँ बहुत श्वानी शही नहीं होई या फिर सच नहीं हुआ तो दोस्वों पुख मांगा जुर्माना देंगे पर दोस्तों आज की इस वीडियो को अंत तक आपको देखना पड़ेगा जिया दोस्तों हम 100 परशन यहाँ दावा करते हैं कि वीडियो को अगर आप अंत तक देख लेंगे तो दोस्तों आपकी जुवन में किसी भी चीज की कमी नहीं रहेगी जो बीचीज आप चाहते हैं वे शबी चीज़ें आपके कदमों में होने वाली है जिया दोस्तों यह बात हम आपको योहीं नहीं कह रहे हैं क्यों दोस्तों आप शबी को बता दें कि हमने इस वीडियो पे आपके जीवन की पूरी जनकारी दी है आई दोस्तों बात करते हैं शादी दोस्तों भगवान शुनदेव के शभी सच्चे भग कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जैशनदेव लिखकर वीडियो को लाइक करना ना भूले क्यों दोसों आप शबी को पता है कि यह आप शबी का जो जिवन है भगवान शिन्देप के ही किर पास्षी चलता है तो दोसों सच्चे मनसे जैशन्देप जरू लिखेगा अशिरबात पाने के लिए कमेंट स्रक्षन में जैश शनिदेव तो आई दोस्तों बात करते ही आगे हम आपको बताने वाले ही कि आगे आपके पाश पेशा क्यों नहीं आ रहा है इनके क्या वज़ा है कि आपको कोई पूरे नजर लग गई है या आपकी किश्मत ही खराब चल रही है धीरे धीरे हम एक एक पूइंट हर चीज पर इस वीडियो में बात करने वाले हैं जानने वाले ही और आपको भी बहुत ही गहरी तरिकेशी शमझाने वाले हैं जैश दोस्तों आप हमारी शाद बस अंतर तक सुड़े रहीएगा काभी शमझी हम देख रहे हैं कि आपके राशी की जितने पी जातक है अपने जुनवे बहुत ज़्यादा दुखी है बहुत परिशान है बार बार इन लोग को परिशानी का शामना करना पढ़ रहा है कश्ट जिलने पढ़ रहे हैं और बहुत शारे जातक हम से ही शवाल करते ही कि आकिर इतनी मेहनत करने की बाद भी इतना परिश्यम करने की बाद भी हमें शबलता क्यों नहीं मिल रही है हमारे पास पेशा क्यों नहीं आ रहा है वो विशाय बंद पढ़ा है दंद प्राप्ति नहीं हो पा रहा है इस परकार के कई शबालों से इस राशी के जातक परिशान है तकलीप में है और आप भी अगर परिशान है तो दोस्तों इस वीडियो को ज़रूर पूरा दिखिएगा लेकिन अब हम आपको बता दे कि आखिर कौन-कौन सी गलतियां आपके राशी के जातक कर रहे हैं जिस कारण आपको इतनी मुश्किल का शामना करना पड़ रहा है शबसे पहले आप शिबी को बता दे कि आपके गरों की जो अरतमान इस्तिती है वह बहुत ही कुशल और मंगल है यानि कि गरों की प्रस्ति इस दोरन आपका शंपुन शाथ दे रहा है इनका मतलब यह है कि गरहों की तरब शी आपकी राश की जातकों के जी उन में कोई भी शंकट और फिर कोई भी मुश्यबत नहीं आ रहे है जिया दोसों क्यों दोसों शंकट जो आता है वा कुछ अपनी गलतियों के वज़े भी आशकता है और कुछ नशिब की भी बात हो शकती है आगे आने वाला शमय आप लोगों के लिए चमतकारिक शमय शाविद होगा यह हम आप शेवादा करते हैं अगर आप इस वीडियो को पूरा देख देंगी तो दोसों आपकी पूरी दुनिया ही बदल जाएगी आपका जीवन ही बदल जाएगा आपकी जिन्दगी ही बदल जाएगी क्यों दोसों यहाँ पर जो गरहों के त्यति है किशिवी परकार की दूइधा नहीं दे रही है और देखिए अब आपके मन में यह नेटा मिल रहा है धन प्रापती नहीं हो पा रही हैं लोगए दोखा दे रहे हैं हमारा पेशा फस जाता हे और कई बार एशा होता है कि अपने ही हमें दोखा देते हैं यानि कि आपके राशी की जितने भी जातक है उनको अपने ही लोग दोखा देकर चले जाते हैं और बाद में उन्हें पस्तावा भी होता है दुख भी होता है और जाहिर शी बात है कोई अगर गहर आपको दोखा दे दे तो उतना दुख नहीं मिलता है जितना दुख आपको अपने के दुखा देने शी मिलते हैं अपने के दुख देने शी मिलते हैं यानि कि एशा भी होता है कि प्रेम के मामले में आप लोगों को दुखा मिल रहा हो या फिर कोई अपना रिष्टिदार ही आपको धुखा दे रहे हैं एशा भी आप लोग के शाथ होता होगा यहाँ पर हम देख पा रहे हैं आपकी जोन में काफी शंगर्ष है काफी परिशानिया है और यह शंगर्ष तभी खत्म होगा जब आप ठान लेंगे शफलता केशी मिलेंगी आप एक काबिल इंशान केशी बनेंगी आपका भाग उचाईयों पर हो आपका शितारा बलंद हो इन शबी चीज़ों के बारे में हम आज इस वीडियो में जानेंगे सबसे पहली और मुखी गलती बता दे जो कि आपके राशी के जिनें हमने देखा है कि बहुत से लोग इशे होते ही जिनमी क्रोद बहुत ज़्यादा पाया जाता है आप लोग के अंदर बहुत ज़्यादा क्रोद की मात्रा होती है एंकार बहुत ज़्यादा पाया जाता है जिनके कारण आप अपने परिवार में नकार्तमक उर्जा कूदपन करने लगते ही जिसे कि हम शबी जानते ही कि वर्तमान शमय में दिन का शबसे अधिक शमय अपने वैपार अपने काम अपने नोकरी और परिवार आधी में बिताता है और आप में शी बहुत शी लोग एशे होंगी जो लगबग पूरे दिन भर ज जो मनुश इतना वैस्त हो जाता है इतना बेजी हो जाता है तो उनकी मांसिक दिमाग पर बहुत ही अशर पड़ता है अंत्रिक शांती उसको महशूस नहीं हो पाती जिसकी वज़शी व्यक्ति में क्रोध बहुत ज़्यादा उत्पन हो जाता है गुस्ता बढ़ जाता है औ उसके शामने तो अपना आक्रोश जाहिर ही नहीं करते बलकि आप अपना क्रोध अपने परवार वालों पर अपने बच्चों पर अपने मादापिता पर या फिर अपने जुवर्णशाथी पर इन शब लोगों पर निकाल देते हैं जया दोस्तों पर यही वजह होती है जब कि परिवार में आप के ज्बै शबी की ज़ूट हैजिए बोले लगते हैं आपके आपके शुक्त के के चलते घर परिवार में नकारत्मक उड्जा परविष कर जाती हैं इसके लिए आपको हमेंशा हि अपने घर में हर्शी खुशी का शकारत्मक वातारण बना कर रखना चाहिए कि दोस्तों प्रश्णनता का जो वातारण होता है वह कहीं ना कहीं आपको शफलता दिलाने में शाहिक होता है इसके अलावा तेकिए आपकी राश्ची के जातक अपने जीवन में बहुत ज़्यादा दुखी रहते हैं क्योंकि आप लोग शहीशे अपने परिवार वालों के शाथ शम्यवयतित नहीं कर पाते खुशी के दोपल अपने घर वालों के शाथ नहीं बिदा पाते इसलिए आप ध्यान दें कि घर परिवार में फिजूल में अश्ब्द फिजूल में क्रोध करना या फिर इस प्रकार के जो भी चीज़ें हैं उन्हें अभी छोड़ देजेगा दोस्तों आपके लिए ये सब चीज अच्छा रहेगा इसे परिवार का वातरन बहुत सकार्तमग और प्रेम पुन रहेगा यदि आप चिंतित हैं प्रेशान हैं तो आप कोशिश करें कि आपका ज्याद गलती होती है पहले आप यह वाश शमझ दिजीगा कि आपका जो मन है कभी-कभी इसा आपके श्याद जरू होता है कि कि भी वेक्ति पर भर भुश्रा बहुती असानी श्याप कर लेते हैं कि भी वेक्ति की मीठी-मीठी बातों में एकदम से आप आ जाते हैं यानि कोई शा बड़ा लक्सान हो जाता है अक्शर इशा भी होता है कि आपके राश्टिके में दूसरी तरफ शे या भी देखा गया है कि आपके अपने जो है यानि कि आपकी प्रेमी हो आपके रिष्टेदार हो या फिर आपका जो शाथ देते हैं और तब साथ देते हैं जब तक आपकी जेब में पेशे होते हैं और जब आपकी जेब खाली हो जाती है तो वह लोग आप शे दूर हो जाते हैं आप शे दूरी बना लेते हैं यहां तक कि आपका प्रेमी भी अगर आप मुश्किल वक्त में खड़े हुए होते हैं तो वह भी आपका शात छोड़ कर चला जाता है दूसरी तरब दूसरा दुख आपको यह मिलता है कि आप जिसे सच्चा प्रेम करते हैं वह आपको छोड़ कर चला जाता है या शबी बातें आपके जुनकाल में चलती रहती है उतल पुतल आपके जियोन में होती रहती है गुशा भी आपको बह बातों को भूला देते हैं आप एक नरम दिल के इंशान है आप कभी भी किशी को तकलीप में दुख में देखना बिल्कुल भी बरदास नहीं करते हैं अगर आपको कोई अपना तकलीप में होता है या फिर दुख में होता है तो आप हमेशा उनके शाथ कड़े रहते हैं और आदी रात में भी उनके लिए अपना श्रब कुछ सोड़ चार कर उनके लिए चल देते हैं. दोस्तों वह कोई अपना हो या फिर आपका की दिश्चिदार हो आपको आवास देता है कि मुझे परिशानी है या या परिशानी है शमेश्या है तो आप आदि रात में भी उनके लिए तयार हो जाते हैं उठकर फुरं खञ़े हो जाते हैं उनकी शहता करने के लिए लेकिन देखा गया या है कि जब आपका वक्त आता है जब आप मुश्किल में होते हैं जब आपको पेशों की जरुत पड़ती है उन लोगों की शाहता की जरुत पड़ती है तो दोस्तों आपका कोई शाथ नहीं देता है यहां तक भी देखा गया है कि आप जिसको पेशे देते हैं उस ये वापश अगर पेशे मांगते हैं दोस्तों वे उल्टे अपने हैं, अपने बनने का धोंग करते हैं, अपने बनने का दिखावा करते हैं, और दोसों यह पैचान आप खुद करशकते हैं, क्यों दोसों यह चीज आपके मन में कोई नहीं डाल सकता है, कि कौन आपके अपना है और कौन आपके पराया है, क्यों दोसों जो लोग आपक आपको शात देंगे और कौन्छी लोग आपको दोगा देंगे दोस्तों उसके चकर में आप बिल्कुल भी ना पड़े जी हां दोस्तों आपको दबाकर ही वारक रखेगा यहां बात आप ध्यान रखें अगर आपने किशी की आर्थिक मदद की है और वहां पैशा आप वापस नहीं मिल रहा है और उसकी आर्थिक ही इतिती भी मज़बुद पैशा बहुत है और वहां आपका पैशा नहीं दे रहा है तो दोस्तों आपको भी यह करना चाहिए कि अगर उसरी जुरत पड़े और आपके पास दोबाराशी वो आए तो दोस्तों आप उनकी मदद ना करें जैसा हमने आपको पहले ही बताया है आप एशा लोगों के शाद बिल्कुल भी भरशा ना रखें जो आपके भरश के लाइक नहीं है जैसा दोस्तों यह लोग कभी कभी शमय आने पर धुका दे जाते हैं जिसके कारण आप खुद को बहुत बड़ी मुश्यवत में डाल लेते हैं इसलिए दोस्तों आप ध्यान रखें कि कभी भी किशी पर जाने अन जाने में आप इतना भरशा ना करें इस यह आपका बहुत बड़ा नुक्षान हर बार देखना आपको पड़ता है जै दोस्तों दोस्तों आगे हम प्रेम जिवन की बात करेंगी और नोकरी की भी बात करेंगी नोकरी में केशी आप शफलता को प्राप्त कर सकते हैं और केशी आप अपना शच्चा प्रेम को भी पाशकते हैं दोस्तों इन शबी के बारे में हम आगे बात करेंगे तो दोस्तों हम आपकी शब्शे बड़ी गलती बता रहे हैं कि दोसों आपके राश्य के जो भी जातक हैं, उनके जिवनकाल में शबर नाम की कोई भी चीज नहीं पाई जाती, और कुछ लोगों में एशा भी होता है कि शबर बहुत ज़्यादा होता है, दोनों ही बातें आपके राश्य के जातकों में देखी जाती है, या किसी भी चीज को रोकने में उनके बारे में पहले शेही सोचते नहीं है, हर चीज में हर चीज को बश जल्दबाज में कर जाते हैं, और दुसरी तरफ आपके राश्य के जो जातक होते हैं वा केश्य होते हैं, और जो बहुत सोच समझ कर फेचला लेते हैं दोनों ही बाते हैं और दोनों ही बाते आपके अंदर होती है और दोनों ही बाते आपके अंदर हो शक्ती है कोई शी भी हो शक्ती है कमेंट शक्षन में आप जरूर लिखेगा जिया दोस्तों किया आप जल्दबाज में फेचले लेते हैं या फिर आप सोच समझकर फेस लेते हैं हलांकि यह लोग शपलता भी प्राप्त करते हैं क्योंकि यह अपने मंजिल को अपने शपनों के शाहरे देख लेते हैं कई बार देखा जाता है कि आपके राशी के जातक कोई नया काम शुरू करते हैं तो इन लोग के अंद कि दुनिया में कोई भी काम इतना आशान नहीं है कि आप उसको एक ही दिन में या फिर चंद दिनों में ही पूरा कर लें जया दोस्तों इसलिए शब्र रखना शब्से ज़्यादा जरूरी चीज है हर काम में शब्र और शांति रखना बुद्धिमानी शीक काम करना उचित फ में अपना शमय लगा रहे हैं तो दोस्तों में थोड़ा शर्ष शब्र आप जरूर किएगा जर्दबाजी में आकर कोई भी लपरवाही आप बिल्कुल भी मत किजिएगा लपरवाही में जो भी आप निर ले लेंगे दोस्तों वह काम आगी चलकर आपका खराब हो शकता ह और दोस्तों देखिए अगर किशी काम को करना आपने प्रारम किया है तो जब उषकार में आपको मंचाईश भलता ना मिल जाए तब तक उषकाम को आप करना ना छोड़ो बले ही आपको उषकाम में कम लाप शुरू में मिल रहे हैं लेकिन आप उषको जारे रखें कि दो इसलिए आपको थोड़ा शयम बना कर रखना बहुत ज़्यदा आवश्यक है जिए दोस्तों शबर रखना बहुत ज़्यदा जरूरी है और दोस्तों शाथी हर कारे में बुद्धिमानी का प्रयोग करना भी बेश्यक आवश्यक है अगर आप इस राष्य की जातक है तो आपके जोन में कितनी भी परिशाने आ रही है वह दूर हो जाएंगी एक अच्छा बदलाव आपको देखने को मिलेगा आगे हमने आपको कहा था कि हम बात करेंगे आपके पारी जोन की प्रेम शमंद की आपके नोकरी आपके कौन से बिजनस कौन सा बिजनस आपको बात करेंगी जब लोग आपके शाथ चल कपट करते हैं तो यही दर्द एक दिन आपको बदल देता है यानि कि दोस्तों भरशा तो कोई एक तोड़ता है लेकिन नफरत जिसे शब के शाथ होने लगती है और कुछ लोग तो इतने जहरीले शुभाव के होते हैं कि जिनके बोलने से पहले ही हमें या पता होता है कि या तो जहरी उगलेगा जिया दोस्तों क्योंकि जिन्दगी तो कहीं शेबी शुरू की जा सकती है क्योंकि हम दूसरों के बजाए खुद को ही बदल सकते हैं तो एक बात हमेशा याद रखना चाहिए जिया दोस्तों आप किशी को भी अपनी वज़शे धोखा ना दें किशी कोई बदला ना लें क्योंकि शीदे इंसान का जवाब तो उपर वाला अपने तरीकिशी देता है अगर आपके शाथ किशी ने गलत किया है तो भगवान उसका जवाब जरूर देगा इन लोगों के शाथ कोई ना हूँ लेकिन कंशी की जातक के हमेशा शाथ होता है जो किशी के दवाव में होते हैं या किशी से चोड़ खाए हुए होते हैं भार भार हम आपको कहहरे हैं तो आपका वही होगा जो उपर वाला चाहेगा जिहा दोस्तूं आज हम इस विडियो में आग TWe को बताने वाले हैं कि आप पारण क्या है हम आप शिबी को बतादें कि शमय जो होता है वा कभी बी एक जैशा नहीं होता जिया धोसुन इस बात को आप धियान में रखिएगा जिया धोसुन शमय की हमारे शबर की पर तिक्चा होती है जिया धोसुन यानि कि जो इंशान अपने फेशले और शबर के शाथ मुश्किल पस्तितियों को पार कर जाता है वही शबसे ज्यादा शक्तिशाली और बुद्धिमान इंशान होता है तो देखिए जी उनमें एक न एक दिन एशाशमय जरूरी आता है जो सिर्फ एक यी दर्द आपको हर दर्द शेहना सिखा देता है यानि कि किसी भी चीज को करने का जज़बा या फिर टेलेंट तो जदातर लोगों में होता है लेकिन हिम्मत जो होती है वह बहुती कम लोगों में देखी जाती है और जिन्दगी में वही लोग आगे बढ़ पाते हैं जिनमें हिम्मत बेहिशाब होती है दोसों आपके राश्य के जातकों में बहुती ज़्यादा या हिम्मत देखने को मिलती है जिस काम में आप हाथ लगा देते हैं दोसों उन्हें करके ही छोड़ते हैं चाहे वह कितना ही भारी क्यों ना हो कितना ही कठीन क्यों ना हो आपके राश्य के जातक तो वेशे भी बहुत ज़्यादा हिम्मत वाले होते हैं इनमें देखा जाता है कि इनका मन ही इनका ओजार होता है यानि की यह लोग जो भी करते हैं अपने मन के मुताबित करते हैं एक बात हमेशा ही आपको याद रखने चाहिए कि आप अपने मन के मालिक बनना शिक्खें उनका गुलाम नहीं तो दुसरी बात आपके लिए है जरूरी है कि आप अपने कोई भी गुपद बातें या पिर कोई भी इसी राज की बातें किशी को भी ना बताएं क्योंकि दोस्तों इस आकसर देखा गया है कि जो भी आपके शबसे बड़े राज हैं उन्हें आप खुदी उज़ागर कर देते हैं दुसरों के शाथ शेयर कर देते हैं और जो आपके लिए नुक्षान दायक होते ही होते हैं जिय दोस्तों आप किशी दुसरे इंशान यह बात आप नहीं समझ पाते और इसी का फैदा वह दुश्मन उठा लेते हैं जिय दोस्तों और आपको अपनी मीठी मीठी बातों में फशा लेते हैं लेकिन एक बार अगर आपको दोखा मिल जाए चाहे वो आपका वयवशाय हो या फिर आपका प्रेम जिवन हो फिर बहुत आशानी शी आप किशी दुसरे इंशान पर भरोशा नहीं कर पाती लेकिन हम आप शे बस यही बात कर रहे हैं कि आप किशी भी अनजान वयक्ति पर बिल्कुल भी भरोशा ना करें बलकि आप पहले पहचाने कि कौन वयक्ति केशा है तब उनके शाथ कुछ भी करें काम करें बात करें फिर भी कोई भी इंशान हो चाहे वो आपका अपना हो आपके रिष्तिदार क्यों ना हूँ, शगा रिष्तिदार क्यों ना हूँ, शगा शमंदी क्यों ना हूँ, दोस्तों आपको चाहिए कि शब से पहले उनको जानना है, जो है वो इस लाइक है भी या नहीं, शाथ ही या बात भी आपको हमेशा याद रखनी है, कि आप होशे के लाइक हैं जो उसको निमाना जानता है क्योंकि आपकी हर किशी पर जल्दी भरुशा करने की आदत आपको एक दिन बरवाद कर देगी जितना जल्दी होश की आप इस बात को समझ ले इसके अलावा देखिए अगर आप अपनी जिन्दगी में कुछ नया पाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको कुछ पूराने पूराना चीज़ों को छोड़ना पड़ेगा जिया दोसों जियोन में भगवान हमेशा हमें हमें दो ही चीजें प्राकृतिक माध्यमशी शब्चे ज़्यदा महत्पुन्दी है यानि कि इन दोनों के आचल में च्छां होते हैं और आप इनका हमेशा शेही शमान करनाशिक हैं आतिर और खतरनाक लोग पहले अपनापन हैं और फिर जब आप उन पर हद से ज़्यादा भरुशा कर लेते हैं तो फिर यही लोग एक दिन अपने उकाद दिखा जाते हैं जया दोसों इस चीज में अक्षर बहुत देर हो जाती है कि जब जूटे लोग की पहचान आप नहीं कर पाते पेशे तो देखिए आप इतन मिनलशार शभाव के होते हैं कि बहुत जल्दी है लोगों में घुल मिल जाते हैं और आपके दोस्तों की शंख्या लकी कम होती है लेकिन बहुत ही जल्द आप शे लोग आकर्शित हो जाते हैं बहुत जल्दी है आप किसी से दोस्ति कर लेते हैं दुसरा व्यक्ति बहुत जल्दी आपकी तरफ आकरशित हो जाता है और आपके अकेले पैन का एहशाशी दुसरों पर जल्दी विश्वाज कर लेना उनसे अपनी शारी बातें शेयर कर लेना यानि जो आपकी दिल के बहुत ज्यादा करीब है उनको आप अपनी बातें बताना बहुत अच्छा शमझत हैं हलांकि देखिए यह तो ठीक है कि आप अपने किशी क्लोज या फिर किशी करीबी मित्र को बता शकते हैं लेकिन हर किशी को नहीं क्योंकि दोस्तों किशी इंसान की शेंसिलता एक खीचेवे धागी की तरह होती है यानि कि जब जरूर से ज़्यादा खीचे जाने पर वह भी तूटना पक्का है जिहां दोस्तों और कभी-कभी तो जिन्दगी में कुछ ऐसे भी शक्त फिसले लेने पर जाते हैं जो आपकी पूरी जिन्दगी को ही बदल देते हैं यानि कि जिसे कोई नहीं शुदार पाता उसे एक दिन कुद्रत का डंडा जरूर शुदारता है शबसे पहली बात तो या है कि आपको किशी भी पस्तिती में खुद को कमजोर नहीं शमजना चाहिए क्योंकि शमय के शाथ बढ़ती वी शमज जिन्दगी को जिने का तरीका शिखाती है इसलिए आपको हमेशा आश्य मारक को ही अपनाना चाहिए शांत रहकर हर चीज को श शान अपने हालातों शी कमजोर होता है उसका फैदा हर कोई उठा जाता है तो इसलिए इस बात पर हमेशा गौर करना चाहिए जया दोसों और देखिए कभी कभी इशा भी वक्त आता है जब किशी अपने को भी वह गयर कर जाता है जया दोसों ने कि जिसको हम उम्र भर लगा कर रखना सोड़ देना होगा जया दोसों दिल से इन चीज़ों को बिलकुल भी आप ना लगाए शिर्फ अपने मन को शुनना शुरू करें दोसरों की बेतुकी बातों को अंदेखा करना शीख ले क्योंकि दोसों चमतकार शिफ उन्हें के शात होते हैं जिनके मन में बिश्वास भरा होता है इसलिए दोसों आप उन्हें जिन्दगी का रोना के वर उन्हें की शामने रोएं जो आपकी आशों का धर्द समझता है आपकी कदर करता है और रिस्ता भी उस इंसान के शात रखें जो आपके रिस्तों को महत को समझता है दोसों एक इंसान की फित कि वह फिर भी परिश्यान क्यों रहता है क्योंकि वह खुद को कभी नहीं बदल पाता यानि जक्म तो वहीं रहते हैं जो वह छुपा लेता है क्योंकि एक समझदार इंशान अपने जक्मों का तमाशा कभी नहीं करता और जो इसे लोग होते हैं उन्हें की शमाज में सबसे ज्यादा इजद होती है इन शवी बातों से पहले आपको खुद को ही शमझाना होगा यदि आप खुद को नहीं शमझा पाए तो आप लोगों का कभी कोई शगा नहीं बन पाएगा किसी से सचा रिष्टा बना ही नहीं पाएंगे इस दुनिया में वही लोग हम कह शकते हैं क का एक और वज़ा होती है कि लोग अक्षर तुटना तो पशंद करते हैं लेकिन किसी के शामने जुकना पशंद नहीं करते आपको बता दें कि यदि आपके पास पेशा है तो पेशा ही आपको उपर ले जा सकता है लेकिन इंचान पेशे को अपने शाथ उपर नहीं ले ज दोसों उसको वक्त पर प्रेम और विश्वास देना चाहिए और दूसरी तरफ आपको लोगों को पहचाना भी चाहिए जो कि हमने आपको बताया है जी अदोसों कौन आपका अपना है और कौन आपका पराया है आपको किशी ने धोका दिया है आपको किशी से चोट मिली है त दिल दुखाकर कोई भी खुश नहीं रह सकता यदि आप यह समझेंगे कि आपका दिल तोड़कर सामने वाला खुश रह सकता है नहीं यह आपकी सोच गलत है क्योंकि जो किशी का दिल दुखाता है भगवान उषे भी आगे जाकर कुछ ना कुछ जरूर दिखाता है वेशे म आप भगवान पर छोड़ देना है अगर आप खामस रहेंगे और आपके दिल की जो आवाज निकलेगी वह भगवान तक जरूर पहुचेगी और भगवान उचकी शजा जरूर देंगे इसलिए दोस्तों आप अपने और से पूरी कोशिश करें कि आपके दोवरा किशी का दि अफिह ना पहुचायें तभी आप अपनी जोन में शुकून से जिन्दिकी को जिपाएंगी एक अच्छे इनसान में यही शही बात है उन्हें पढ़ने की भी आदत होती है उन्हें शहीबात करने قिशी आदत होती है जिए दोसों उन्हें यहाई चीजिजें अप openness हो जात तो शारा शंसार शारा जहां शुंदर और खुशूरत लगने लगता है तो दोस्तों केवाल आप अपने आपको बदलने के बारे में शोचे जितना शंबव हो उतना ही खुद को बदलने में शोचे दुसरों पर जल्दी विश्वास करने की आदत को आप त्याग दे की भी कदर करना शीक लेना चाहिए यदि आप किशी को ज़्यादा महत देते हैं और वह भी आपको महत देता है इसे इंसान को आप अपने जीवन में कभी भी अलग ना होने दें जिया दोस्तों उनका पूरा शाथ दें क्योंकि उनको आपके शाथ की जुरुत है और आपको शमय रहते आप इसे लोगों की कदर करें और इसे लोगों को पहचाने तो दोस्तों हम बात कर रहे थे आपकी नोकरी की भी आपके प्रेम जीवन की भी आपको शफलता किस शाल में मिलेगी किस समय में मिलेगी या भी हम आपको बताएंगे तो दोस्तों देखिए अगर आपने शुरु किया है मान लेजिए आपके छोटी ची दुकान ही क्यों नहीं और शही छही नहीं चल पा रहा है दिखेएай आपको एक तो शनिवार के दिन शाम के शमय शनिवार के दिन आपको अकेश रुपएर अपने जैवसे निकालने हैं या या फिर आप अपनी दुकान के गल्ले से भी आप इन्हें निकाल सकते हैं और दोसों इन अकेश रुपे को किसी जरुत्वन व्यक्ति बुढ़ा व्यक्ति को दान कर देना है यह आपको हर शनिवार के दिन करना है और मंगलवार को दूसरा उपाई इसी के शाथ आपको करना ह जी आदोसों यानि कि दो उपाई आपको करने हैं जी आदोसों आपको एक शनिवार के दिन और मंगलवार के दिन मंगलवार को आपको किशी गरीब व्यक्ति को भोजन कराना है और शनिवार की दिन आपको केश रुपे का जो है दान गरीब में करना है जरुतों में करना है या दोनों उपाई एक ही शाद जुड़ूए हैं दोनों को आपको करना और दोनों को आपको करना बहुत जरूरी है और दोस्तों चार शप्ता के बाद ही या फिर कहें तूझ से पहली आपको अच्छे पेड़ाम देखने शुरू हो जाएंगी दोस्तों देखिए जब आपक आपको नोक्री कहीं पर नहीं लग पा रही है और जो भी नोक्री है वो भी बंद पड़े हैं तो दोस्तों आपको शुरी के उपाई आपको करना चाहिए शुरी के उपाई करें रगवार के दिन या फिर इसके अलवा आप खाले कुट्य को भी रोटी खिलाएं और अपने घर की छट पर पक्षियों के लिए आनाज और पाने का इतिजाम क्या करें तो दोस्तों ऐसा अगर आप करेंगे तो जल्दी ही आपकी नोक्री लग जाएगी और दोस्तों कोई भी उबाय अगर आप करते हैं तो दोस्तों पूरी शर्दा और विश्वास की शाथी करें तब ही जाकर आपको जगह पर उनका जो है शबलता मिलेगा उनका प्रिणा मिलेगा तो इसलिए दोस्तों काली चिटियों को कभी भी अपने घर में आनेशी मत रुकिएगा या फिर घरशी आ गए है तो दोस्तों घरशी उनको बिल्कुल भी आपको नहीं भगाना है शारी दोस्तों चिटियों के लिए भी आप शुकरवार के दिन आटा शकर जरूर डालें या उपाय आप जरूर किजेगा घर के चट पर पक्चियों के लिए अनाज पानी का अंतिजाम करें चिटियों को आटा शकर आप जरूर डालें शाथी अगर काली चिटियों आपके बता दें कि भोजन आप जरूर करा दें जहां दोसों और देखिए अगर आपके घर के आजपास कोई नदी तलाब है तो दोसों, चोटे-चोटे आठे की गोलिया बना लें मंगलवार के दिन या फिर शनिवार के दिन दो दिन आप छोटी चोटी आंटे की गोलिया बना कर मचलियों को डाले इंसे दोस्तों जल्दी आपको शफलता प्राप्त होगी शादे दोस्तों अगर आपके श्वास्त खराब चल रहा है लंबे शमेशे आप बिमारियों से प्रिशान है तो दोस्तों कोई भी प्रियाशानी आपको इसी चल रही है जो आप दवाई भी कर रहे हैं डॉक्टर को भी आपने दिखा रहा है लेकिन फिर भी वह बिमारी आपकी पीछा नहीं छोड़ रही है आपसे दूर नहीं हो रही है तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है त जातको शोने से पहले 10 या फिर 20 रुपे जितना भी हो उन पेशों को आपको अपने तक्ये के नीचे रखकर शो जाना है उस पेशी को अपने उपर से उसार कर जो भी आपके लंबे शमेशे जो वीमारी चल रही है उस परिशानी को बोलकर श्निदेब का नाम लेकर उन पेश प्राशों को किशी गरिव भिकारी को दान कर दे जो यह झूरतमद वेक्ति हैं उन्हें कर दें तो आज दोस्तों से कही शाथ बात करते हैं कि आपकी राश्ची के जातकों का जो भागे है कब चमकता है किछ उमर में आपको शफलता मिलती है कब आपका भागे का ताला खुलता है तो दोस्तों आपकी राश्ची के जात्कों को 27 वर्स लेकर 31 वर्स तक शाथी उनके उपरांद 36 वर्ष से लेकर 44 वर्ष तक उसको उपरांद 5 वर्ष तक आपको शबलता जरूर मिलती है हमने जो शमय आपको बताया इसका मतल़ या नहीं कि आप अपनी मेहनत करने छोड़ दें या अपने कामों को करना ही छोड़ दें हलाकि दोस्टों जो तिस शास में जो बताया गया है उसे की हिसाब से हमने आपको उमर बताई है कि कौन से वर्ष में आपकी किश्मत का जो है ताला खुलेगा जी हाँ दोस्टों तो दोस्टों ये थी कुछ महत्पुन जानकारी आप शिवी के पूरी जीवन की तो दोस्टों उमेद करते हैं या जानकारी आप शिवी को पशन आया है तो दोस्टों जरूर इन्हें लाइक शेर कीजिएगा और चैल पर नए है तो इन्हें सब्सक्राइब जरू कीजिएगा ताकि दोस्वों और शी महत पुझार करें आप तक हम सब शे पहले लेकर आशकें धन्यवाद आपका दिन शमय शुब रहे